हेलो नमस्ते अदाब सस्रियाकाल केम छो एंड का सका है दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त नमन गुपता फ्रम कार्स्वानिक्स मिनिस्टेर रोड हैदरबाद और दोस्तों आज के मेरे वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तब्योड़फुल अक्सेसराइजेशन जो हम इस सेल्टॉस एच्टी के मॉडल के अंदर करने वाले है दोस्तों ये एक सेकेंड मॉडल है सेल्टॉस के सीरीज में और एक ऐसा मॉडल है जो बेसिकली ना घर की है ना घाट की है मतलब इसके अंदर अक्सेसरी उसने दिये है बट या नॉट कम्प्लीट सिंपल तरीका हैडलाइट्स है फॉग लाइट्स है लेकिन इफ अल यू स्विच इट ऑन नंसी बहुत ही जादा ओडिनरी हालोजन येलो बल्प्स है सामने के तरफ में ग्रिल तो दिया है बट यह सेम मैट फिनिश का बेसिक ग्रिल है विद बेसिक साटन सिल्वर बॉर्डर इंटीरियर एक बार आईया गाड़ी के अंदर यहां पर सिस्टेम तो टच्सक्रीन दिया है बट इतना बेसिक टच्सक्रीन सिस्टेम है यह दाट इस नोट इवन कैपासिटिव टच नथिंग और मोरोवर हम जब रिवर्स गयर दालेंगे इतनम बेसिक क्वालिटी का जस्ता रिवर्स कैमरा दोस्तों अब आप यह जितने अपग्रेड्स देख रहे हो यह सब निकलने वाले है राइट फ्रम दशीट कवर्स टू टॉट्सक्रीन सिस्टेम ट्री सिक्स्टी कामरा स्टेरिंग कवर हैंस्टेज हैद लाइट फॉग लाइट फ्रंट ग्रिल क्रोम एस्टेटिक सारे बाप्रे अ अफग्रेड किया दोस्तों हम इस गाडी के अंदर जो स्पीकर भी इसके बइडिफोल्ट आते है वह स्पीकर को भी रिप्लेस करके हम इसमें अफ्ग्रेडद स्पीकर दाने वाले अग्रेज में दोस्तों आप देख सकते हो कोई ब्रांडिंग नहीं है पेपर कोनिंग कर देगा एंड हम इसे निकाल कर इसके जगे पर सामने डोर में दे रहे हमारे दी ओडिसन प्राइमा कॉंपनेंट्स दोस्तों कस्तमर का का रिक्वार्मेंट बेसिकली ओडियो अप्ग्रेट का थाई नहीं पट वेन ही गॉट टो नो कि ओडिसन के स्पीकर्स विचार अप्रॉपर हंड़ेड वॉट्ट आरेमेस स्पीकर आप देख सकते हो फॉर ओनली या प्राइज वाल्यू ओफ फिफ्टीन ताउजन नाइन न इस तरीके का एक इंप गाड़ी में आएगा जिस तरीके का एक ऑडियो आएगा नो डाउट इस वर्थ इंवेस्में तो बाकी का काम भी शुरू हो चुका है आप देख सकते हो everything is kept open over here सब चीज अपने जगे पर फिटिंग चालू हो चुकी है और जल्दी हम आपको यह Just have a look at this vehicle from the front friends मतलब यह जो हमने इतर सामने original किया कि जो GT-Line की grill दाली है भाई साप जाड़ी का पूरा नक्षा ही बदल चुका है यह जो grill के border पे जो chrome surround हो रहा है इसका जो एक texture है यह it is actually giving the car a very premium look खाली बस आप एक बार दूर जाके गाड़ी का भी एक बार look देखे दोस्त अलग ही level पे transform हो चुका है कोई बोली ने सकता है दा this is the same HDK model of Seltos इसके अलावा हमने इस गाड़ी के जो headlights है उसे भी upgrade करके दाले है अप्रॉपर जनार्क लाइट बिहाइंड दोस प्रजेक्टर इसके अलावा दोस्तों नीचे जो fog lights है वहां पर भी हमने यह ice cube fog lights दाले है तो the overall look जो आपको यह low beam high beam and fog lights के साथ जो नजर आएगा पूरा white में जब आपर किनो all पूरा on देखोगे it is going to look very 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 premium stuff and दोस्तों इसका जो focus and throw भी जो रोड पे it is amazing just turn around and have a look. यहां पर सामने देख सकते हो यह जो proper दो waves जो बनके आ रहे है that is because of our proper projected low beam lights over there. हम जब high beam on करेंगे आप देख सकते हो the brightness has even more spread out. मतलब जो low beam के अंदर जो lighting आती है जो city के लिए is more than enough high beam on करते है road पे जो focus एक अलगी level पे जाग चुका है दोस्तों. Can you see that focus on the tree over that जो दीवार के उस तरफ है? भाई that is the kind of focus and throw our products over here gives. यह है basically जो हमने इसका front profile अब्लेट किया है. दोस्तों अगर आप पीछे का profile देखोगे you won't find many elements but वो जरूरी product जो basically HDK में नहीं होता है और जो top end में होता है that is basically this chrome garnishing over here. Well friends अगर आप देखोगे top end में यहां पर chrome जो अलड़ी लग्या आता है हमने इसे भी chrome में wrap कर दिया है तो पीछे से भी frankly speaking there's not much of a difference now. इस गाड़ी का अगर आप side profile देखोगे तो you will find a lot of elements जो हमने इसमें दाले हैं. You will find door visors of chrome lining, lower window garnish जो पूरा third row तक दाला गया है door handle को chroming दी गई है, door side molding का chrome दिया गया है and side mirrors को भी chrome की garnishing दी गई है. Friends आप खुद देख सकते हो कि यह chrome aesthetics दालने के बाद गाड़ी में जिस तरीके से एक you know uplift होती है गाड़ी, it actually makes your car a little subtle look plus very elegant look. मतलब मज़ा आता है गाड़ी में देखने करने में, it looks actually very premium and classic. दोस्तों, let me tell you तो आपने जित्ते अभी accessories देखे है, exterior के, इसकी जो main jam है और जिस तरीके के हमने accessories इसके interiors में दाले है, it has transformed the look of the car to another level. तो आईए गाड़ी के अंदर, मैं आप लोगो बताता हूँ quickly the kind of interiors what we have added in this car with. दोस्तों, अगर आप इस गाड़ी के interiors में देखोगे, हमने इसमें simple, subtle रखते वे, सिफ एक अंदर 70 mats दाले है, which is basically covering the entire carpet area of your car. इसके अलावा, हमने इसके अंदर जो seat covers दाले, these are the article leather seats. दोस्तों, heat generate होना, peel होना, फटना करना, कोई scope ही नहीं है. Moreover, यह जो center में holes है, this makes sure कि जब मैं गाड़ी चला रहा हूँ, when I'm resting on it, मुझे इधर proper airflow मिले. मतलब वो seat गरम होने करने का कोई chance नहीं रहेगा. And friends, क्योंकि यह article leather seats है, हम इसमें आपको guarantee देता है, अगर आप गाड़ी को तीन घंटे भी कड़क धूप में पाक करते हो, आप दर्वाजा खोलोगे, तो वो burning leather जैसी smell आना करना chance ही नहीं रहेगी. Quality-wise, they are being one of the best ones since almost about 15 years in the market. इस seat covers के साथ-साथ हमने इस गाड़ी के जो steering cover है, उससे भी beautifully wrap किया है. Friends, just have a look at this steering cover over here. यह है हमारा pure leather Napa material का hand-stitched steering cover. Friends, एक single person भी कोई regsene stuff है नहीं, quality product है, made for celtos है, कोई universal size नहीं है. आप खुद देख सकते हो, जितना आपका steering का area है, वो पूरा का पूरा area इसमें wrap-up हो जाता है. Undoubtedly, one of the best products. इसके अलावा, हमने इस गाड़ी का door pad जो है, उसको भी beautifully leather में wrap किया है. The customer wanted the theme of same eye gray with red stitching throughout this car. तो हमने वही same concept रखा है. Steering cover is also black with eye gray color, and the door panels are also eye gray with red stitching, जैसा हमारा seat cover है. इसके अलावा, friends, हमने यहाँ पर जो touchscreen system है, उसे भी beautifully upgrade किया है. आपने तो पहले ही देखा है, जो company के साथ stock player आता है, HDK में, बहुत ही basic 8 inches का system होता है. हमने उसे replace करके, यह proper 10 inches का capacitive touchscreen system दिया है, जिसमें pen drive box, radio, bluetooth है, internet connectivity है, play store access, and wireless carplay भी है. इसके अलावा, हम जब यहाँ पर reverse gear दालते है, तो आप देख सकते हो, full HD clarity में, यह हमें bird view, and individual view बताएगा. हटाता ही front view आजाएगा, right indicator दालूँगा, तो right side का view, left दालते ही left side का view. इसके अलावा, हमारा यह जो setup है, it has got a beautiful 360 mode in it. तो यहाँ पर हम जब 360 mode select करेंगे, you can see, this is the car's proper four-sided image from the top. Friends, this is a proper real-time image, not any illustrated image. यह गाड़ी के मेरे चारो तरफ, जैसे tiles है, जैसा flooring है, वैसे ही यह proper बना हुआ है. हम जैसा चाहिए, उसे turn around कर सकते हैं, उसे move कर सकते हैं, गाड़ी के आगे क्या है, पीछे क्या है, left में क्या है, right में क्या है. As it is, सब जगे से हर angle से यह पूरा witness कर सकते हैं. Isn't it cool friends? मतलब technology आज हमें कहां-कहां लेके जा रही है, आप बस देखिए दोस्तों. More over, हम जैसे जैसे drive करेंगे, यह जो हमारा 360 camera है, पूरे चारों तरफ record भी करते रहेगा. तो कल के दिन अगर कुछ accident या कुछ भी होता है, हम as it is, इसी company के system के अंदर पूरा rewind करके, play करके देख सकते हैं. Isn't it cool? But let me tell you, the coolest thing is yet to come. Friends, बाहर जाईए, and now you are going to witness something amazing. तो please एक बार वोपस बाहर जाईए, and बाहर से एक बार यह पूरा जोग लुक है, इसका बस एक मज़ा लीजे, right now मैं मेरा mobile का Bluetooth on कर रहा हूं भाई, simple, and just have a look at this bright, amazing ambience light. दोस्तों हमारा proper razor का product है, the razor matrix ambience light, live in this car, just look at the brightness of this ambience light आ रहे है, बाप मुझे तो आज तक अभी जिंदगी मैं ऐसी brightness नहीं देखा हूं, and needless to say, multiple color options to select from, multiple modes to select from, इसका the best part is that, अगर आपको लग रहा है, नमन भाई, ये इतना bright है, तो मुझे रात के time पे इतनी दिक्कत होगी drive करने में, friends, खाली बस concentrate करना, and आपको अभी ये magic से brightness कम होते वे दिखाई देगा, जी, हाँ, दोस्तो, this is the least brightness to the maximum brightness, हम जैसा चाहे, as it is, ये आप से control कर सकते हैं, but this is not the wow factor, ये तो ठीक है, आप पहले भी देखे होंगे, नई बात क्या है, अब मैं आपको बताता हूं, नई बात इसके अंदर है क्या, 1, 2, 3, and go, just look at that beautiful matrix ambience light running in the car friends, मतलब ये जिस तरीके से ये light run हो रही है गाडी में, ये जो एक feel आ रहा है मुझे, feel good factor, ओ भाई साब, it has been an amazing change and a transformer, मतलब ये transformation सबसे best transformation है गाडी के ambience में, इसके अंदर इतने सारे हमें modes मिलता है friends, की मज़ा आजाता है, just look at this proper mode, simple, elegant रखना है, white color के light continuous run कर रही है, वैसे ही चाहिए, just switch on this mode over here, इसी तरीके से हमें और भी कई सारे modes आते है, ये देखिए, बस खाली उदर एक red color का dot उदर join हो रहा है, how good is it looking, खाली कुछ ना कुछ एक ambience, matrix, create हो रहा है गाडी के अंदर, just look at that beautiful look inside the car भाई, तो दोस्तों, this is what I call, एक ambience create होना, because this is what we give you, when you demand for, दोस्तों, आपने देखा भी किस तरीके से हमने ये Celtos HDK को भी अक्सेसराइज करा है, मतलब आज आज आपकी चाहिए base variant हो या mid variant हो, अगर आपको top end बनाना है, तो we have got all of you covered, दोस्तों, अगर आप लोग को भी more will I get motivated to show you amazing accessories every single day, this is Naman Gupta here signing off with this Celtos HDK model, thank you so much for watching the video